तो ऑना जोस्टर्यंट्स आज हम सिखेंगे केंविकाल प्रॉप्रॉपप्रिटिज में प्लयंेस सब tentang इक रखकेशेस committed अभी देखेंगे कि इétait जहाए है में नाव입니다 non-ants । remembers मेतम नान मेतम से वह प्रिके एक्षे Self और यॉ मेंने से क्लोरिंगे साथ आएाशन की आप युआपकिंगी सबसे पहले आपध साय देखे लंगे अंस ओबिशिघा और कॉरी इंट एक्जामपब लाइए। तो जो sodium का example लेते हैं, sodium अगर chlorine के साथ react होगा तो वो chloride, metal chloride soil, मतलब chloride मेटर कुन सा आएगा, sodium and NaCl, इसको balance करेंगे तो यह होगा, to NaCl, to NaCl, तो यह sodium chloride एक ionic compound यह form करवाता है, अगर metal, अगर non-metal के साथ अगर react होता है, तो ionic compound यह form करता है, ठीक है बच्चो, यह हम याद रखेंगे, और example अगर लेते हैं, aluminium का formula, AlCl2, chlorine के साथ अगर AlCl3, इस तरह से फार्म होता है, इसको balance भी हमी करना है, देखो, यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 5 है, तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, 2AlCl3 मतलब हो जाएगा, 6, यह भी हो जाएगे, 6, लेकिन aluminium हो जाएगे 2, तो aluminium को भी 2, इस तरह से यह, अलग-अलग metal लेकर हम इसके chloride form कर सकते हैं, अब बात करते हैं, hydrogen के साथ, जो, लेकिन hydrogen के metals, generally, do not react with hydrogen, शोट में रिखता हूँ, तो, यह hydrogen के साथ, रेकिन हो जाएगे, some metals, some metals, such as, sodium, potassium, magnesium, और magnesium, और react with hydrogen to form its hydride, तो, यह हम यापी याद हैं कि वो hydride form करते हैं, तो, एक्जाम्पल का तोर पर हम देखिएंगे, आपे, sodium की बात किये, तो, sodium plus hydrogen, यह form करेगा, NaH, sodium hydride, तो, sodium hydride, यहाँ पर form होगा, जो के, आयनि, compound, यहाँ पर रहेगा, तो, sodium, जो है, तो, यहाँ पर hydrogen, तो, यहाँ पर two कर देगे, और sodium कर देगे, तो, इस तरह से, 2NH, sodium hydride, यहाँ पर form होगा, तो, यह सब बाते हम, नान मेटल के बारे में, याद रहें कि, मेटल किस तरह से, उसके साथ, रेयक्ट करते हैं, अँशो ओर से, जजए बाद से, अढ़ से, तो, वादा से, यहाँ जड़ों अरूरी और रहे तौ जान देगे, झाल झाल